अयुध्या नगरी में राम के दर्शन करने के लिए बी टाउन से कई स्टार्स शामिल हुए लेकिन कंगना रनाओत की तो बात ही सबसे अलग दिखी वैसे कैटरीना, आलिया और अम्बानीज लेडीज भी ट्रडीशनल साडी में ही दिखी लेकिन कंगना देसी पहनावे में अलग ही केटप में सबको अपनी ओर अट्रेक्ट करती दिखी कंगना पारंपरिक इवेंट्स के लिए ज्याद अतर साडी का ही चनाव करती है जब वो अयुध्य पहुचे थी तो उन्होंने महरून और गोल्डन कलर की सिल्क कांजिवरम साडी पहन रखी थी साडी के साथ उन्होंने सिंबल सा हाप स्लीफ्स महरून ब्लाउस केरी किया एक्ट्रिस ने जूलरी भी एकदम ट्रडीशनल ही केरी की थी हैवी नेकलेस और सहारे बाले हैवी एरिंग्स के साथ कंगना का ट्रडीशनल मेकप भी बहुत अच्छा नजर आ रहा था वही राम मंदिर प्राण कतिष्ठा सारे मनी पर कंगना ने आईवरी क्रीम कलर की खूब सूरत साडी पहन रखी थी साडी के साथ कंगना ने औरेंज कलर का ब्लाउज वेर किया जिसका बैक डिजाइन डीप था साडी पर औरेंज और गोल्डन गोटा पट्टी लगी थी गले में उन्होंने स्टोन बाला नेकलेस जुंके और एक कंगन पहने थे और साइड में रेट कलर की शॉल कैरी कर रखी थी जिस पर थ्रेड वर्ट था कंगना का ये लुक भी काफी पसंद किया गया इसे पहले कंगना आईरह खान की शादी में भी ट्रडीशनल अफतार में पहुंची थी कंगना ने पिंक और ग्रे कलर का लहगा पहन रखा था जिस पर मैचिंग एंब्रॉइड रे थी कंगना ने गले में मुतियों और स्टोन वाला नेकलेस पहन रखा था कंगना का प्लाय का और गोल्डन गोटा पट्टी लहंगा भी देखिए कंगना ने अपने लहंगे की एक-एक जलक दिखाई थी ब्लाउज और हैवी मोटी और तिल्ले की कढ़ाई थी कंगना रनाउट ने एक ग्रीन कलर का लहंगा पहना था लहंगे के साथ उन्होंने गोल्डन गोटा पट्टी वाला दुपट्टा कैरी किया था ऐसे हलके फुल के लहंगे लड़कियों को बहुत पसंदा दे है गोकुल धाम श्री कृष्ण के दर्शिन करने पहुची कंगना ने वहाँ भी ग्रीन कलर हैवी एम्ब्रॉइडरी वाला फुल स्लीब अनार कली सूट पहन रखा था जिसके साथ जैकेट अटैश थी इस सूट में कंगना किसी अपसरा से कम नहीं लग रही थी कंगना की है ड्रिस बहुत ही प्यारी थी वैसे आपको कंगना का फैशन और स्टाइल कैसा लगता है हमें बताना ना भूले नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो फेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले